Hello friends, Competition Community के SSC CGL CHSL programme में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम स्टार्ट करते हैं जनरल साइंस के अंतर्गत एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक को, और आज का जो टॉपिक रहेगा वो केमिस्ट्री सब्जेक्ट से रिलेटेड है। सो, आज के इस टॉपिक में हम कवर करेंगे about the metals, non metals, metalloids and the alloys, धातु, अधातु, उपधातु और मिश्र धातु के बारे में। Friends, before starting this topic let I clear first, like this topic is extremely important for examination point of view. So first से लेके लास्ट तक आपको बहुत केयरफुली वॉच करनी है, बहुत सारी चीजें आप इसमें लर्न कर पाएंगे जो आपको एग्जाम में बेहतर अप्रोच प्रोवाइड करेगा। So let we begin today's topic of this chemistry. So सबसे पहले देखेंगे this is the periodic table. तो पीरियोडिक टेबल में दो प्रॉपर्टी, दो इंपॉर्टेंट एंगल होते हैं इसमें, अगर इसको अप्रोच करना है तो फर्स्ट इज द पेरियोडिसिटी, हम इसे पढ़ें, आवर्तिता इसे पढ़ें, और दूसरा एक अप्रोच होता है डायरेक्ट हम मेटल्स के, मेटल्स Non-Metal यानी जो कैटेगराइजेशन है इसके बेस पे हम इसे अप्रोच करें। सो पेरियोडिसिटी अपने आप में काफी लंबी क्लास होती है और इसमें बहुत सारे प्रॉपर्टीज को आपको केयरफुली वॉच करना होता है, समझना होता है। तो आज हम सीधा आप लाइक इसमें जो एलिमेंट्स होते हैं उसी के बेस पे सीधा अप्रोच करेंगे, इसमें भी आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो सबसे पहले इस टॉपिक में यहाँ पे देखिए स्टार्ट करते हैं। This is the periodic table जो मोस्ले साहब के द्वारा दी गई है। This modern periodic table is given by Moseley. उससे पहले किन्होंने दिया था? उससे पहले इनके जस्ट पहले मेंडलीफ साहब ने दिया था। तो मेंडलीफ की पेरियोडिसिटी और मोस्ले की पेरियोडिसिटी में काफी डिफरेंस है, और ये जो डिफरेंस को हमको अभी हमारा जो सब्जेक्ट मैटर है वो नहीं है। फिलहाल हमको समझना है कि ये जो मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है इसमें कितने total number of elements cover किए गए हैं, one one eight. 118 एलिमेंट्स को इसमें सबकी अपनी अपनी पोजीशन इसमें कैटेगराइज की गई है। तो दो तीन बातें ध्यान रखेंगे। Modern periodic table is given by Moseley, और जिसमें कि कितने, लाइक पीरियड्स हैं, दिस इज द, देखिए पीरियड्स और ग्रुप समझिए, पीरियड्स जो होते हैं हॉरिजॉन्टल्स होते हैं और जो ग्रुप होते हैं वो वर्टिकल होता है, ठीक है। ग्रुप यानी कि वर्ग, पीरियड्स यानी कि आवर्त। तो कितने आवर्त है, कितने वर्ग है पूछा जाए आपको मॉडर्न पीरियोडिक टेबल में, तो आप यहां देखेंगे 1 2 3 4 5 6 7, तो यहां से लेके यहां तक देख रहे हैं देर आर 7 पीरियड्स। कितने आवर्त हैं? 7 आवर्त हैं, ठीक है, 7 आवर्त हैं। और कितने ग्रुप्स हैं, कितने इसमें वर्ग हैं, तो आप देखिए 1 2 से लेके सीधा आप काउंट करेंगे तो यहां पे 18 है। तो there are 18 groups in modern periodic table, 18 group हैं, ठीक है, 18 वर्ग हैं। तो दो बातें आप समझ में आए, पहली बात कि गिवन बाय मोस्ले, दूसरा इसमें 7 पीरियड्स हैं और 18 जिसमें ग्रुप्स हैं, 7 आवर्त हैं और 18 वर्ग हैं। क्लियर हो गया।
अब यहाँ पे चार इसको, अ, लाइक कहना चाहिए, फर्दर इस पे कैटेगराइज किया गया है ब्लॉक में, चार ब्लॉक में कैटेगराइज किया गया है। यहाँ पे देख रहे हैं ये फर्स्ट जो है यहाँ से लेके यहाँ तक, ये इसे कहते हैं हम एस ब्लॉक, ठीक है। एस ब्लॉक में जो फर्स्ट ये जो ग्रुप है it is known as alkali metal, और सेकंड वाला जो होता है एल्कली अर्थ Metal, ठीक है। क्षारी धातु और क्षारी मृदा धातु, क्लियर हो गया। ये दो बातें आपको ध्यान रखनी है। उसके बाद देखते हैं यहां से ये जो पीरियड, ये जो देख रहे हैं आपका कैटेगरी, ये होता है आपका कौन सा, P block. This is the S block, this is the P block, ठीक है। उसके बीच में एस और पी ब्लॉक के बीच में क्या मिलता है, D block. D block is also known as transition element. क्या कहते हैं, संक्रमण धातुएं या संक्रमण तत्व कहते हैं। एक्चुअल में संक्रमण धातुएं कहेंगे तो भी सही है, because D block के जितने भी एलिमेंट्स हैं, यहां से लेके यहां तक जो जितने भी एलिमेंट्स हैं, ऑल आर अ Metal, सभी के सभी क्या हैं, धातुएं हैं। तो डी ब्लॉक में यहां पे हमने क्या कहा, इसे हमने कहा ट्रांजिशन एलिमेंट या संक्रमण तत्व कहा। पी ब्लॉक में यहां पे देख रहे हैं अलग-अलग कलर कोडिंग की गई है, उसमें डिस्क्राइब करूंगा, ठीक है। और उसके बाद देखते हैं यहां पे लैंथेनाइड और एक्टिनाइड्स हैं, इसे हम क्या कहते हैं, एफ ब्लॉक कहते हैं। एफ ब्लॉक को ऑल्सो क्या कहते हैं, इनर ट्रांजिशन Metal, आंतरिक संक्रमण तत्व कहते हैं। क्या कहते हैं, आंतरिक संक्रमण तत्व, inner transition metal, inner transition elements कहते हैं। क्लियर हो गया। तो एस, पी, डी और एफ, तो कितने ब्लॉक बन गए, चार ब्लॉक बन गए। क्लियर हो गया। अब आपको याद रखनी है कि इसमें असेंडिंग और डिसेंडिंग दो चीजें आती हैं कि जितने भी एलिमेंट्स होते हैं उसमें हम अगर यहाँ ग्रुप वाइज देखेंगे, ठीक है, तो ग्रुप वाइज देखेंगे या ऐसे ही हम देखेंगे लाइक लेफ्ट टू राइट, अगर आप इसमें हॉरिजॉन्टली भी देखेंगे तो ये हमेशा क्या दिखेगा, असेंडिंग ऑर्डर में इसमें इसका अरेंजमेंट दिखेगा। जितने भी एलिमेंट्स या तत्वों को हम क्या करते हैं, असेंडिंग ऑर्डर में हम क्या करते हैं, यहाँ पे अरेंज करते हैं। तो ये चार पांच बातें बस याद रखिएगा, बाकी पीरियोडिसिटी की क्लास में ज्यादा डिटेल्स पढ़ी जाती है। फिलहाल हम अब लाइक अलग-अलग इसमें ब्लॉक वाइज इसे अप्रोच करेंगे, यानी कि ओवरऑल एलिमेंट के बेस पे अप्रोच करेंगे। अब यहां पे देखिए कि आज का जो टॉपिक हमारा है कि metals, non metals, metalloids and the alloys, तो इसमें हम शुरुआत में जो दो बातें हैं उसे समझ लेते हैं। सबसे पहले क्या लेते हैं कि हम इसमें मेटल्स और Non-Metals देख रहे हैं कि उसके प्रॉपर्टीज तो भी पढ़ेंगे ही, लेकिन यहाँ पे इस बात को समझना है कि इसमें जो कलर कोडिंग की गई है, यहाँ पे देखिए जो ओशन कलर है या हम कह सकते हैं लाइट ब्लू कलर का, ये जो चीजें दी हुई हैं, these are the metals. तो आप क्या देख रहे हैं कि सबसे ज्यादा क्या दिख रहे हैं, मेटल्स। तो ओवरऑल हम देखते हैं हमारे पीरियोडिक टेबल में सिर्फ सबसे ज्यादा मैक्सिमम नंबर कितने हैं, किसके हैं, मेटल्स के नंबर्स हैं। उसके बाद देख रहे हैं यहाँ पे लाइट येलो कलर में दिया हुआ, these are the non metals, these are the non metals. अभी हम सबके प्रॉपर्टीज को पढ़ेंगे और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी हम कवर करेंगे, आई मीन उसके फैक्ट, ठीक है। दूसरा ये चीज समझ गए, ये लाइट येलो कलर में जो कोडिंग की गई है ये है आपका Non-Metal, ठीक है। अब यहाँ पे देख रहे हैं कुछ चीजें ब्रिज या कनेक्टिंग टाइप की चीजें दिख रही होंगी, जो थोड़ा सा क्या है लाइट यहाँ ब्राउन कलर का है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि boron, silicon, germanium, arsenic, tellurium, ये एंटीमनी को भी हम शामिल करेंगे, यहाँ पे कलर कोडिंग करना था एक्चुअल में, और यहाँ पे पोलोनियम। तो मैं इसे थोड़ा सा इनलार्ज कर देता हूं। तो यहाँ पे इस बात को समझिए, these are the metalloids, these are the metalloids. अब Metalloid कौन सा होता है, जिसके इधर देखिए Metal है, इधर देखिए Non-Metal है, दोनों के बीच में जिसके प्रॉपर्टी मिलेगी, थोड़ा Metal टाइप से बिहेव करेगा, थोड़ा Non-Metal टाइप से बिहेव करेगा, तो वो क्या हो गया, वो हो गया आपका Metalloid या उपधातु। देर आर सेवन Metalloid, केवल सात Metalloid हैं, सात उपधातु हैं, boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium और पोलोनियम, ठीक है। तो वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स और सेवन। अब सबसे ज्यादा जो आइसोटोप होते हैं ये होता है पोलोनियम का। सबसे ज्यादा आइसोटोप किसके मिलते हैं, आइसोटोप समझते हैं। आइसोटोप ये होता है कि उसे समस्थानिक कहा जाता है, जिसमें कि उसका कहना चाहिए कि इसमें आ, कह सकते हैं कि इनका एटॉमिक नंबर जो होता है वो सेम होता है, लेकिन एटॉमिक मास जो होता है वो अलग-अलग होता है। परमाणु क्रमांक समान होता है, परमाणु भार जो होता है वो अलग-अलग होता है। तो वो क्या कहते हैं, आइसोटोप कहते हैं। पोलोनियम के मैक्सिमम आइसोटोप मिलते हैं। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे इसमें एक बात आपको समझनी है कि ये जो ब्रिज एलिमेंट यहाँ पे जो दिख रहा है अलग से कनेक्टिंग वाला, ये सात जो मेटलॉइड्स है यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इधर की प्रॉपर्टी से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अब देखिए एक बात याद समझिए कि हम एक एलिमेंट को समझते हैं, उसे कहते हैं हाइड्रोजन। हाइड्रोजन को हम आवारा तत्व भी कहते हैं। क्यों कहते हैं अभी हम इसे समझते हैं। तो हाइड्रोजन को आवारा तत्व इसलिए कहते हैं क्योंकि देखिए यहाँ पे इसको अगर हम थोड़ा समय के लिए ये समझें, लाइक दिस वन, कि ये इसकी पोजीशन यहाँ पे फिलहाल ये रखी गई है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज भी ये शो करता है एस ब्लॉक की, और कुछ प्रॉपर्टीज यहाँ पे, यहाँ पे क्या करता है, सेवनटीन वाले जो ग्रुप हैं इसकी प्रॉपर्टीज भी वो शो करता है। तो यहाँ पे भी हाइड्रोजन को रखा जा सकता था, लेकिन प्रॉपर्टी इधर का भी शो करता है, इसलिए अलग-अलग प्रॉपर्टी डिफरेंट ब्लॉक के हिसाब से ये शो करता है। दैट्स वाई यहाँ पे हम इसे आवारा तत्व कहते हैं, आवारा एलिमेंट कहते हैं। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे आगे हम देखें कि जो आज का जो टॉपिक का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो एक्चुअल में यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। तो देखिए ये है आपका ओवरऑल। सबसे पहले हम मेटल्स को पढ़ेंगे। तो मेटल्स में यहाँ पे देखिए दो बातें आपको समझनी है कि सबसे पहले यहाँ पे इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज और दूसरा होता है केमिकल प्रॉपर्टीज। तो फिजिकल प्रॉपर्टीज से ज्यादातर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, खासकर ऑब्जेक्टिव वाले एग्जाम में, ठीक है। तो आपको फिजिकल प्रॉपर्टीज पे ज्यादा फोकस करना है। तो देखिए यहाँ पे जो मेटल्स की बात आ रही है, तो मेटल्स का अगर हम इसमें इसकी प्रॉपर्टी यानी फिजिकल प्रॉपर्टीज को देखें तो फिजिकल प्रॉपर्टीज में पहला है मेटालिक लस्टर या धात्विक चमक। ऑलवेज Metal में ये प्रेजेंट होता है, हमेशा कोई भी Metal जो होता है उसमें चमक पाई जाती है, ठीक है, याद रखेंगे। दूसरा ये होता है कि इसमें अगर इसकी हार्डनेस को मेजरमेंट किया जाए तो हार्डनेस जो होती है हमेशा क्या होती है, ये सॉलिड या हार्ड होता है। और यहाँ पे क्या देखते हैं, इसका जो अपवाद है, याद रखेंगे केमिस्ट्री में अक्सर जो एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं हमेशा इसके एक्सेप्शन यानी अपवाद से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये जो अपवाद है हमेशा आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कंटेंट होता है, याद रखिएगा। केमिस्ट्री पूरा बहुत सारे एक्सेप्शन से भरा पड़ा है। तो यहाँ पे देखते क्या है कि मेटल्स आर मोस्टली क्या होते हैं, हार्ड होते हैं, बट एक्सेप्शन क्या है, कुछ ऐसे भी एलिमेंट होते हैं जो सॉफ्ट होते हैं, मुलायम होते हैं, जैसे कि लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम है। तो ये क्या होते हैं, थोड़े सॉफ्ट होते हैं। क्लियर हो गया। सोडियम तो हाईली रिएक्टिव शो करता है, अभी हम रिएक्टिविटी वाला जो ऑर्डर है उसे भी हम समझेंगे जहां से क्वेश्चंस बनते हैं। क्लियर हुआ। तो पहला प्रॉपर्टीज ये कल जो होता है इसमें जो होता है धात्विक चमक पाई जाती है, इसमें लस्टर होता है, मेटलिक लस्टर होता है, दूसरी इसमें हार्डनेस होती है, और तीसरा चीज याद रखेंगे कि इसमें कुछ ऐसे प्रॉपर्टीज पाए जाते हैं जो याद रखेंगे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, वो होता है आपकी आघातवर्धनीयता या मेलिएबिलिटी, और उसके बाद लास्ट आता है डक्टिलिटी। लेकिन उससे पहले यहाँ पे कंटेंट यहाँ पे लिखा हुआ देखिए, मरकरी यानी कि पारा मोस्टली किस में मिलता है, हमेशा क्या मिलेगा, वो लिक्विड फॉर्म में मिलेगा। तो मेटल्स में अगर हमको पूछा जाए, मेटल्स आर मोस्टली हार्ड होते हैं, सॉफ्ट में क्या क्या होता है, सोडियम, पोटेशियम और यहाँ पे लिथियम ने देखा। उसके बाद देखते हैं लिक्विड फॉर्म में कौन सा मिलता है, दैट इज अ मरकरी, ठीक है। एनटीपी मतलब नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर, ठीक है, ये बातें याद रखेंगे। तो मरकरी जो होता है वो लिक्विड फॉर्म में होता है, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछ चुका है, ये एग्जाम में आ चुका है ऑलरेडी। क्लियर हो गया। अब यहाँ पे मेलिएबिलिटी की जब बात करते हैं, यानी कि ऐसा जिसमें उसको पीटते हैं तो वो चादर रुमा स्ट्रक्चर बनाएगा, वो टूटेगा नहीं, फैल जाएगा, उसे हम क्या कहते हैं, आघात वर्धनीयता या मेलिएबिलिटी। तो गोल्ड की मेलिएबिलिटी सबसे मैक्सिमम है, इसलिए बहुत पतली जो होती है पन्नी या फॉइल हम बना सकते हैं। जैसे कि मिठाई के ऊपर क्या होता है, जो आ, क्या सिल्वर की कोटिंग की जाती है, सिल्वर जैसे कि आपने काजू कतली खाया या कुछ भी खाया, उसके ऊपर क्या होता है कि लाइक सिल्वर की जो है पतली सी पन्नी या फॉइल जो है उसमें डालते हैं, ठीक है, ये एक चीज हो गया। तो उसमें क्या है, उतनी पतली पन्नी या फॉइल क्यों बना, बिकॉज ऑफ दिस नेचर, जिसे हम प्रॉपर्टी क्या कहते हैं, मेलिएबिलिटी कहते हैं। ऐसा गोल्ड का भी बनता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पे इस प्रॉपर्टीज को समझने में दिक्कत नहीं हुई होगी। उसके बाद देखते हैं तन्यता यानी डक्टिलिटी की, हम उसे थिन ऐसे अगर उसको तोड़ना चाहें या ऐसे खींचना चाहें तो वो ऐसा थिन लाइक धागे नुमा स्ट्रक्चर बनाती है। तो वो क्या होता है, पतला जो तार बनता है उसे, उस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं डक्टिलिटी। और गोल्ड की जो डक्टिलिटी है वो मैक्सिमम होती है। सेकंड किसकी होती है अगर पूछा जाए तो सिंपल याद रखिएगा सिल्वर का, ठीक है। ये बातें आप सभी को क्लियर हो गई होगी, बहुत सिंपल सी चीजें हैं, प्रॉपर्टीज में आपको याद रखनी है। ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को मैं कवर कर रहा हूं जो आपके एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस हैं, ठीक है। इसके बाद देखते हैं कि हम यहाँ पे कुछ और फिजिकल प्रॉपर्टीज को देखते हैं मेटल्स के। तो देखिए यहाँ पे कंडक्टिविटी, हीट कंडक्टिविटी की अगर बात करेंगे तो यहाँ पे देखते हैं क्या है, उष्मा की हमेशा क्या होती है, चालक होती है। Metals are the good conductor of heat and electricity also. दोनों को चीजें वन बाय वन हम कवर कर रहे हैं क्योंकि इसमें एक्सेप्शन केसेस है। तो मैंने कहा कि metals are the good conductor of heat, तो गुड कंडक्टर है तो सबसे बेस्ट कंडक्टर कौन सा होगा, हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। तो silver is the best conductor of heat और सेकंड में आता है कॉपर, ठीक। फिर से वही चीज कि इसमें भी एक्सेप्शन है, तो एक्सेप्शन कौन है, लेड एंड मरकरी। वो क्या होते हैं, they are the bad conductor, poor conductor of heat. तो यहाँ पे याद रखेंगे लेड और मरकरी, पीबी, पीबी मींस प्लम्बम और एचजी मींस हाइड्राजीरम। तो एचजी यानी कि मरकरी, पीबी यानी कि लेड, ये they are the non conductor of heat. Clear हो गया। तो ये भी आपके लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। और सबसे best conductor that is the AG यानी कि सिल्वर और सेकंड कॉपर। क्लियर हो गया। नाउ कि यहाँ पे हम देखते हैं कि कुछ बातें कि अगली प्रॉपर्टी आती है, धातुओं का मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो उच्च होता है। मेल्टिंग पॉइंट यानी गलनांक, कि उसे हम गर्म करें तो मेल्ट हो जाता है, गल जाता है। तो मेटल्स चूंकि वो हार्ड होते हैं, तो हार्ड होते हैं तो उसको जब गर्म करेंगे तो उसकी मेल्टिंग पॉइंट जो होती है बहुत ज्यादा होती है। लेकिन एक्सेप्शन केस क्या है यहाँ पे, एक्सेप्शन केस है गैलियम। तो गैलियम एंड सीजियम जो होते हैं उनका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो कम होता है। इनका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, बहुत कम होता है। क्या क्या, गैलियम एंड सीजियम, ठीक है, सी एस मीन सीजियम।
They have very low melting point. Clear हो गया। इसके बाद देखते हैं इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी, यानी कि विद्युत चालकता। मैंने कहा कि metals are the best conductor of electricity also. तो यहां पे इसमें समझेंगे क्या कि इलेक्ट्रिसिटी में सबसे बेस्ट कंडक्टर कौन सा है, ये आप याद रखिएगा। This is the very very important content. Silver, silver is the best conductor of electricity. The second is the copper, third is the gold, third is the aluminium, fourth is the tungsten. ठीक है, सेम चीज है यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे अगर, अ, इसमें जो है अगर ट्रांसलेट नहीं हुआ है तो लिख लीजिएगा एजी, उसके बाद देख रहे हैं कॉपर, है ना, उसके बाद देख रहे हैं आपकी गोल्ड एयू, और उसके बाद देख रहे हैं एल्यूमिनियम, और लास्ट में देख रहे हैं आपका टंगस्टन। ठीक है, तो यहाँ पे याद रखेंगे ये these are the actual में ये डिसेंडिंग ऑर्डर में कंडक्टिविटी का, और इधर से इधर आए तो असेंडिंग ऑर्डर आ जाएगा। ठीक है, तो ये घटता हुआ क्रम है और उधर से उधर राइट टू लेफ्ट आएंगे तो वो बढ़ता हुआ क्रम है। These are the electric conductivity. Clear हो गया। एक और प्रॉपर्टी देख लेते हैं कि अगर हम मेटल्स को पीटते हैं किसी भी चीज से तो मेटल्स जो होती हैं वो कठोर और उसमें सरफेस यानी हार्ड सरफेस के कारण उसमें क्या है, लाइक बेल लाइक जो है साउंड प्रोड्यूस होता है, सोनरस होता है, वो क्या होती है, घंटी नुमा उसमें आवाज आती है। क्लियर हो गया, ये बातें भी सभी क्लियर हो गई। अब यहाँ पे इतनी बातें आप ध्यान रखें, ये आपके मेटल्स के बड़े इंपॉर्टेंट फिजिकल प्रॉपर्टीज होते हैं। ठीक है, अब थोड़ा सा हम समझ लेते हैं Non-Metals के। तो Non-Metal की फिजिकल प्रॉपर्टीज को देखें तो सबसे पहले हमने वहां से जो कवर किया था, कंपेयर किया था मेटल्स को, सेम चीजें यहाँ पे देखेंगे। तो देखो इसमें क्या है, मेटल्स की जो है नंबर सबसे पहले कम है। हम तो स्टार्टिंग में पीरियोडिक टेबल में ही समझ गए थे, पूरे पीरियोडिक टेबल में सबसे ज्यादा वो जो ओशन या लाइक, अ, ब्लू कलर का जो था सबसे ज्यादा क्या है, किससे भरा पड़ा हुआ था, Metal से भरा पड़ा हुआ था। और लास्ट में हमने देखा पी ब्लॉक में वहां पे कुछ नॉन मेटल्स दिख रहे थे, उप जो है अधातु मिल रहे थे। तो यहाँ पे समझेंगे क्या कि धातुओं की तुलना में अधातुओं के नंबर्स सबसे कम है मेटल्स के कंपेरेटिवली। Non-Metals के कंपेयर नंबर्स बहुत कम होते हैं। और जैसे कि जो मेटल्स होते हैं वो तीनों फॉर्म में मिलता है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। लेकिन एकमात्र ऐसा Non-Metal है जो लिक्विड फॉर्म में मिलता है, वो क्या है, ब्रोमीन। तो ब्रोमीन एकमात्र ऐसा Non-Metal है जो लिक्विड फॉर्म द्रव अवस्था में मिलती है। अधातुएं क्या होती है, सामान्यतः चमकहीन होती है। उसमें जैसे हमने देखा था क्या होता था कि वो उसमें चमक पाई जा रही थी, इसमें चमक नहीं मिलती। ठीक है, याद रखेंगे ये चमकहीन होती है। इसमें भी एक्सेप्शन है, देखो आयोडीन, आयो जो मेटलिक लस्टर की बात कर रहे थे तो इसमें देखिए आयोडीन यहाँ पे Non-Metal होते हुए भी क्या होती है, उसमें मेटलिक लस्टर सिमिलर लाइक जो है प्रॉपर्टीज होती है। जैसे Metal चमकीला होता है वैसे ही एक ऐसा Non-Metal है जिसका नाम आयोडीन है, वो क्या होता है, चमकीला होता है। क्लियर हो गया, ये बातें आपको याद रखनी है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। और धातुओं के गलनांक और क्वथनांक, melting point and boiling point कम होते हैं।
और ये मोस्टली क्या होते हैं, सॉफ्ट होते हैं। उसमें क्या देखे थे मेटल्स में, उनमें मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो ज्यादा होता है। मेल्टिंग पॉइंट की खासकर बात किए थे, तो यहाँ पे हम देख रहे थे मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट दोनों क्या होता है, बहुत लो होता है। और क्या याद रखेंगे कि ये सॉफ्ट होती है। लेकिन फिर से एक्सेप्शन आता है। एक्सेप्शन ये है कि कार्बन, कार्बन क्या है, एक Non-Metal है, और कार्बन का जो है दो एमॉर्फस जो है एलिमेंट है, एक, एक होते हैं क्या कहते हैं इसे, हीरा कहते हैं, दूसरा ग्रेफाइट कहते हैं, ठीक है। उसके दो अपरूप हैं, तो ये क्या है, हीरा और ग्रेफाइट का जो है मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है। ये बातें आपको याद ही होगी कि diamond is the hardest natural part of this element, ठीक है। तो यहां पे क्या देखते हैं, हीरा सबसे कठोरतम प्राकृतिक पदार्थ है। तो है तो ही एक, एक एलिमेंट ही है, एलिमेंट का एक क्या है, अमॉर्फस है, यानी कि एक उसका अपरूप है। तो यहां पे क्या देखते हैं कि इसके दो अपरूप हैं, एक है हमने देखा कि डायमंड और दूसरा देखा ग्रेफाइट। तो इसका जो क्या देख रहे हैं कि दोनों का मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो हाई होता है, और दोनों में क्या बात है हमने देखा कि डायमंड जो है नेचर का सबसे हार्डेस्ट जो है प्रोडक्ट जो है मटेरियल है। क्लियर हो गया, हार्डेस्ट नेचुरल मटेरियल, क्लियर हो गया। नेक्स्ट प्रॉपर्टी देखते हैं, नॉन मेटल्स विद्युत की अचालक होती है, they are the non conductor of electricity and the heat. उसमें हमने क्या देखा था, they are the good conductor of heat and the electricity. यहां पे हमने क्या देखा, they are the non conductor. लेकिन फिर से समझते हैं कि इसका एक्सेप्शन क्या है, ग्रेफाइट। तो ग्रेफाइट क्या होते हैं, जो क्या है हम देखते हैं कार्बन का अपरूप है, विद्युत का क्या है, सुचालक है। Graphite is the conductor of electricity. तो यहां पे इस बात को समझ पा रहे हैं क्या, ये एक्सेप्शन फिर से इंपॉर्टेंट है, ये एक्सेप्शन इंपॉर्टेंट है। ये बातें आपको याद रखनी है एग्जाम में। नॉन मेटल्स के कुछ और जो है एग्जाम्पल है वो देखते हैं, hydrogen, carbon, nitrogen, oxygen, phosphorus, sulphur. मैं इसे दूसरी स्लाइड में बता देता हूं, थोड़ा और आसानी होगा। तो यहाँ पे देखिए, ये है आपकी बेसिकली अगर समझा जाए कि मेटल्स जो है तीनों फॉर्म में मिलते हैं, गैस, लिक्विड और सॉलिड। लेकिन एकमात्र ऐसा एलिमेंट है जो Non-Metal है और क्या है, लिक्विड फॉर्म में मिलता है, वो हमने देखा ब्रोमीन। ऐसा कौन सा अब एलिमेंट है जो Metal है और लिक्विड फॉर्म में मिलता है, तो अभी हमने देखा था कि मरकरी है उसका एग्जाम्पल। और ब्रोमीन एक ऐसा मटेरियल है, एक ऐसा एलिमेंट है जो Non-Metal है और Non-Metal होने के बावजूद वो क्या है, लिक्विड फॉर्म में है। तो ये बातें आपको याद रखनी है, ठीक है। वैसे ही हम बात समझते हैं कि गैस में और क्या क्या मिलता है। हाइड्रोजन गैस होता है, नाइट्रोजन गैस होता है, ऑक्सीजन गैस होता है, ये सभी तो नेचर में ऐसे ही मिलते हैं, आपको पता होगा। Fluorine, neon, fluorine, like xenon, helium, radon, ये सब क्या है आपके गैसियस फॉर्म में मिलता है। सॉलिड फॉर्म में हमने कार्बन देखा, उसके दो अप्रूव देखा कि डायमंड और दूसरा ग्रेफाइट, ठीक है, phosphorus, sulphur, selenium, boron, silicon, iodine, this this this. तो ये are these are the like element जो अलग अलग फॉर्म में मिलते हैं जो Non-Metals है। इतना दूर आप सभी को क्लियर हुआ होगा। कुछ जो पॉइंट uh, है आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन रेस हो रहा होगा तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में मुझे uh, जरूर बताइएगा ताकि मैं आंसर कर पाऊं, ठीक है। अब आगे देखते हैं कि एक इंपॉर्टेंट वो होता है कि रिएक्टिविटी ऑर्डर, सक्रियता श्रेणी, ठीक है, कि यहाँ पे देख क्या रहे हैं कि जो मेटल्स और Non-Metals होते हैं कि इसमें क्या होती है, इनमें जो सक्रियता श्रेणी होता है, रिएक्टिविटी जो सीरीज होता है, कि यहाँ से टॉप से लेके बॉटम तक अगर चलते हैं तो यहाँ पे जो नीचे बॉटम में मिल रहा है वो लीस्ट रिएक्टिव होगा, जो टॉप में मिलेगा वो सबसे मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट होगा। अब ये चीज मैं क्यों बता रहा हूं, यहां से क्वेश्चंस बनते हैं कि हमने देखा होगा कि जनरली एक आएगा, अभी आज हम पढ़ने वाले हैं जिसे हम कहते हैं गैल्वेनाइजेशन, ठीक है। गैल्वेनीकरण क्या है आपको पूछा जा सकता है। तो गैल्वेनीकरण में क्या होता है, जब लोहे को अगर नेचुरल ऐसे ही रख दिया जाए तो उसमें क्या होती है, रस्टिंग हो जाती है, यानी कि जंग लग जाती है। और उस जंग से बचाने के लिए हम क्या करते हैं, उसमें जिंक की परत चढ़ा देते हैं। तो अब दोनों को कंपेयर करिए, आयरन जो है यहाँ पे ये है, आयरन को नेचर में रख देते हैं ऐसे ही तो वो एटमॉस्फेरिक मॉइस्चर यानी कि नमी और ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके वो क्या कर लेता है, जंग यानी कि रस्टिंग बना लेता है, एक जो है कोरोजन का एग्जाम्पल होता है वो। तो उसके ऊपर हमने क्या कर दिया, ये देखो यहाँ पे अगर हम इस सीरीज को देखते हैं तो ये दूसरा आता है जिंक, तो जिंक और आयरन में कौन टॉप पे है, ये टॉप पे है। और हमने क्या कहा, जो टॉप में है वो हाईली रिएक्टिव होगा, जो बॉटम में है वो लीस्ट रिएक्टिव होगा। तो यहाँ पे बात समझ में आए कि जब हम आयरन के ऊपर जिंक की कोटिंग कर देते हैं तो वो क्या करता है, आयरन रिएक्शन ना करके नेचर में जिंक रिएक्शन कर लेता है। और जिंक के जिंक जो है एक्चुअल में आयरन के ऊपर हमने क्या कर दिया है, इस प्रकार की हमने कोटिंग कर दी है। तो जिंक कोटिंग, जिंक रिएक्शन कर देगा तो आयरन को प्रोटेक्शन मिल जाएगा। तो इस प्रकार हम क्या देखते हैं, इसे हम गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। गैल्वेनाइजेशन में क्या है, आयरन के रॉड्स के ऊपर या आयरन के ऊपर जिंक की परत हम चढ़ा देते हैं तो आयरन रिएक्शन ना करके कौन रिएक्शन करता है, जिंक रिएक्शन करता है, उसे हम गैल्वेनाइजेशन कह देते हैं। क्लियर हो गया? तो ये आपको याद रखनी है पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट याद रखेंगे कि ऐसा क्यों है कि मेटल्स में हम लोग लाइक सोना या चांदी को ही क्यों पहनते हैं। सबसे पहले बात ये, क्योंकि उसमें सबसे पहली बात क्या है, वो Metal है, उसमें चमक पाई जाती है। जब उसे आभूषण या लाइक ज्वेलरी में यूज करते हैं तो वो एक लाइक नेचुरल और एलिमेंट होने के बावजूद वो क्या करता है, सुंदरता प्रदान करता है। तो यहाँ पे एक बात समझिए कि ये गोल्ड और सिल्वर को ही क्यों सेलेक्ट किया गया, क्योंकि ये प्योर फॉर्म में मिलता है।
और प्योर फॉर्म में मिलने का कारण क्या है? प्योर फॉर्म में मिलने का कारण ये है कि रिएक्टिविटी सीरीज में, यानी यहाँ पे देखते हैं कि सक्रियता श्रेणी में इस सीरीज में सबसे बॉटम में है गोल्ड, उसके बाद देखते हैं यहाँ पे क्या है, सिल्वर। तो यहाँ पे इस बात को समझिए, ये नीचे होने के कारण लीस्ट रिएक्टिव है। सक्रियता श्रेणी में सबसे लीस्ट रिएक्टिव एलिमेंट कौन सा है, तो वो है गोल्ड, इसलिए प्योर फॉर्म में मिलता है। तो नेचर में वो किसी से रिएक्शन ही नहीं करता या बहुत ही मिनिमम करता है। और वैसे ही सिल्वर का केस है, इसलिए वो क्या करते हैं, आप देख रहे हैं कि ये एक सक्रियता श्रेणी में नीचे पाए जाने के कारण इस रिएक्टिविटी सीरीज में ये क्या होता है, प्योर फॉर्म में मिलता है। और उसमें क्या है, वो ऑलरेडी Metal है, चमक पाई जाती है, प्योर फॉर्म में मिलता है, इसलिए वो उसे हम ज्वेलरी में यूज करते हैं और अच्छा दिखता है। अब यहाँ पे उसके ऊपर देखिए एच जी है, मरकरी है, तो वो तो लिक्विड फॉर्म में मिलता है भाई, वो तो लिक्विड फॉर्म में मिलता है, हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। अब यहाँ पे इससे रिलेटेड एक दो चीजें और हमको समझनी है जो आने वाले स्लाइड में हम समझेंगे। अगर आपको केमिस्ट्री में बेहतर अप्रोच रखनी है तो याद रखेंगे इस, इस जो सीरीज को आप याद रखिएगा, जिसमें कि हमको देखते हैं सबसे टॉप में पोटेशियम। तो सक्रियता श्रेणी में रिएक्टिविटी सीरीज में सबसे टॉप में कौन सा एलिमेंट होता है जो हाईली रिएक्टिव है, मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट कौन सा है अगर आपको पूछा जाए तो वो है पोटेशियम। उसके बाद देखते हैं सोडियम, और सोडियम से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा गया है कि इसे मिट्टी के तेल में डुबो के रखते हैं क्योंकि वो इसकी रिएक्टिविटी बहुत हाई है, वो किसी के साथ रिएक्शन कर लेता है। तो मिट्टी के तेल में डुबो के रखने पर वो होता है, उसको वो रिएक्शन नहीं कर पाता नेचर के साथ। याद रखेंगे पोटेशियम का भी सेम केस है, इसलिए पोटेशियम के भी बहुत सारे आपके कंपाउंड मिल जाएंगे। कैल्शियम का भी सेम चीज है, कैल्शियम भी क्या होता है आपको यहाँ पे देखेंगे कि बहुत सारा ये रिएक्शन करके बहुत सारे कंपाउंड बना लेता है। मैग्नीशियम भी इस प्रकार सेम चीजें करता है। तो याद रखेंगे इस जो सीरीज को हमेशा आप याद करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। एटलीस्ट जो है नीचे से या ऊपर से अगर आप याद करना चाहें तो मैं एक ट्रिक बता देता हूं। देखो कनक, कनक की माँ, ठीक है, कनक की माँ, ठीक है, यहां से याद रखेंगे जब फेसबुक, जब फेसबुक यहाँ पे फेस एफ बी एफ ई का मतलब फेसबुक हो गया अगर हो गया, ठीक है, से पढ़ाई, कनक की माँ जब कनक की के एन ए सी के, ठीक है, कनक की माँ जब मतलब जिंक की फेसबुक से पढ़ाई, ठीक है, इतना याद रखेंगे, पढ़ाई की लिख देंगे। कनक की माँ, कनक की माँ जब फेसबुक से पढ़ाई की, पढ़ाई की के कहने का मतलब हमको सिर्फ समझना है, हमको एक निमोनिक्स बनाना है ताकि आपको एग्जाम में ये हेल्प हो सके, ठीक है। यहां से क्वेश्चन पूछे गए हैं भाई कि आपको चार एलिमेंट दिया गया होगा, गिवन एलिमेंट्स में सबसे हाईली रिएक्टिव कौन सा है, लीस्ट रिएक्टिव कौन सा है, या आपको जब लाइक कोई इक्वेशन या किसी टाइप का कोई भी स्टेटमेंट दिया होगा जो यहाँ से किससे रिलेटेड होगा, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से रिलेटेड होगा, तो आपको यहाँ पे चार गिवन एलिमेंट्स में आसानी से आप ऑप्शन एलिमिनेट कर सकेंगे, क्योंकि अगर चार गिवन ऑप्शन है आपको सीरीज मालूम हो तो कि किसके साथ रिएक्शन करेगा, यानी कि एक्स वाई के साथ रिएक्शन करके क्या बनाएगा, तो एक्स और या एक्स किसके साथ रिएक्शन करेगा और वाई के चार ऑप्शन दिए होंगे, तो आसानी से हम समझ जाएंगे कि ये चार गिवन एलिमेंट्स में इसमें इस ऑर्डर में सबसे टॉप पे कौन है। तो कनक की माँ जब फेसबुक पर फेसबुक से पढ़ाई की, ठीक है, याद रख लेंगे। अब उसके बाद नीचे वाला चीज याद रखें, नीचे दो चीजें ऐसे ही याद रहती है, कौन कौन सा, सबसे नीचे में गोल्ड है, उसके ऊपर में सिल्वर है, उसके ऊपर में आपका मरकरी है, और ये दो चीजें आप याद रखेंगे, हाइड्रोजन और नीचे कॉपर, या कोई दूसरा भी निमोनिक्स आप बना सकते हैं। अल्टीमेटली आपसे क्वेश्चंस करेक्ट होने चाहिए, ठीक है। तो बस सिंपल सा ये पॉइंट था। अब यहाँ पे देखते हैं कि these are the actually इसके जो है ओर्स, ठीक है, ओर्स या अयस्क क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे याद रखेंगे ओर्स क्या होते हैं, जब कोई एलिमेंट नेचर में मिलता है, अब वो उसके जो है लाइक कंपाउंड होते हैं, वो नेचर में क्या होता है, बहुत ही रॉ फॉर्म में होता है, मिक्स फॉर्म में होता है। तो जब इसके मिक्स फॉर्म में होता है तो आसानी से किसमें हम एक्सट्रैक्ट करके उसके प्योर फॉर्म को बहुत ही सरल तरीके से कहाँ कौन से मेथड से हम करेंगे, ये आपका कहलाता है ओर्स। कि ओर्स आर एक्चुअली जिसमें कि हम देखेंगे मैक्सिमम कंसंट्रेशन उस कंपाउंड में मिलेगा और इजीली हम उसे एक्सट्रैक्ट कर पाएंगे इजी मेथड से। तो अयस्क क्या होते हैं, अयस्क क्या होते हैं, नेचर में पाए जाने वाले ऐसे कंपाउंड होते हैं या ऐसे यौगिक होते हैं जिसमें कि हम देखते हैं कि बहुत सारा उस एलिमेंट का कंसंट्रेशन सांद्रता होगा, दूसरा उसे इजी मेथड के द्वारा एक्सट्रैक्ट कर लेंगे, निष्कर्षित कर लेंगे, उसे हम ओर्स कहते हैं। तो आगे मैं इसका डेफिनेशन और बता दूंगा भी। यहाँ पे देखिए फिलहाल हम इसमें जो है अलग अलग ओर्स, देखो लास्ट में यहाँ पे दिया हुआ है, इसको आप थोड़े समय के लिए स्किप भी कर सकते हैं। एक्चुअल में ये थोड़ा स्टैंडर्ड या साइंस रिलेटेड कोई सिलेबस दिया, दिया, दिया हो गया हुआ तो वहां पे ये इसके फॉर्मूला वगैरह पूछ सकते हैं। फिलहाल आप इसे स्किप कर सकते हैं, बस याद रखेंगे कि कौन सा एलिमेंट के क्या ओर्स हैं। तो जैसे सोडियम के ओर्स क्या है आपके, sodium chloride, sodium carbonate, sodium sulphate, sodium nitrate और बोरेक्स। तो बोरेक्स किसका ओर है कहा जाएगा, तो आपका सोडियम का ओर है कहा जाएगा। सिमिलरली मैग्नीशियम क्या है, मैग्नीशियम के है मैग्नेसाइट, और उसके बाद देखते हैं डोलोमाइट, उसके बाद देखते हैं कार्नेलाइट और एप्सम सॉल्ट।
तो आपको पूछा जाए कि डोलोमाइट किसका ओर है, तो डोलोमाइट में देखिए यहाँ पे मैग्नीशियम भी है, इधर कैल्शियम भी है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे चीजें समझनी है कि मैग्नीशियम की क्या है, मैग्नेसाइट, डोलोमाइट, कार्नेलाइट और एप्सम सॉल्ट, ठीक है। वैसे ही एल्यूमिनियम के क्या ओर्स हैं, एल्यूमिनियम के ओर्स का नाम क्या है, बॉक्साइट, क्रायोलाइट, कोरंडम, नीलम जिसे हम कहते हैं, और डायस्पोर। तो ये है इसके क्या है, ओर हो गया। ये किसका हो गया, ओर या अयस्क हो गया। ये बात है सभी क्लियर हुई। तो अब यहाँ पे देखते हैं अगली स्लाइड में, तो अगली स्लाइड में देखिए पोटेशियम के और क्या क्या है, पोटेशियम क्लोराइड, पोटेशियम कार्बोनेट, ठीक है, पोटेशियम कार्बोनेट, सोडियम नाइट्रेट, ठीक है। कैल्शियम के और क्या क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट, जिप्सम, हमने पहले देखा एप्सम, तो यहाँ पे देख रहे थे एप्सम, तो एप्सम में क्या है देख रहे थे कि एप्सोमाइट, यहाँ पे देखिए एप्सोमाइट, ठीक है, याद रखेंगे। और उसके बाद जिप्सम देखेंगे, जिप्सम के बाद एप्सम भी आएगा, तो एप्स, ये देखो एप्सम सॉल्ट था हमला मैग्नीशियम का, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये है आपका कैल्शियम का, कैल्शियम का हमने यहाँ पे देखा क्या है, जिप्सम। तो ये बातें याद रखेंगे, उसमें एप्सम सॉल्ट में क्या है, मैग्नीशियम था और यहाँ पे कैल्शियम है, तो कैल्शियम की क्या है, जिप्सम, फ्लोरस्पार और फास्फोराइट, ठीक है। तो मैं इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट को सर्कल कर देता हूँ, gypsum is the important, fluorous is the important, ठीक है। देन वैसे देखते हैं क्रोमियम, क्रोमियम के आयरन क्रोमाइट, मैग्नीज के पायरोलुसाइट और मैग्ने, मैग्नाइट, ठीक है, मैग्नेटाइट नहीं है, मैग्नाइट है, याद रखेंगे। उसके बाद आयरन के सभी इंपॉर्टेंट है, आयरन के क्या है, सभी इंपॉर्टेंट है। आयरन के क्या क्या ओर्स हैं, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट, सीडेराइट और आयरन पायराइट, ठीक है। आपको पूछा जाए यहाँ पे देखो मैग्नेसाइट का आप एम लिख लो, ठीक है, हेमेटाइट का क्या है एच लिख लो, ठीक है, लिमोनाइट का क्या है एल लिख लो, इसका जो है एस लिख लो, उसके बाद आयरन पायराइट का पी लिख लो, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि अगर हमें दे, इसमें देखा जाए कि किसमें आयरन की कंसंट्रेशन सबसे ज्यादा मिलता है, तो याद रखेंगे मैग्नेटाइट। याद रख, क्या रखा जाता है कि मैग्नेट यानी चुंबक और लोहा दोनों में क्या है, काफी सारी जो प्रॉपर्टी सिमिलर पाई जाती है। यानी कि हम देखेंगे किसी मैग्नेट के कांटेक्ट में हम लोहे को लंबे समय तक रख देते हैं तो उस लोहे में क्या होता है, मैग्नेट का प्रॉपर्टीज आ जाता है, मतलब उसमें प्रॉपर्टीज काफी सिमिलर टाइप के होते हैं। अब जो सिमिलर टाइप की प्रॉपर्टी होती है तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि मैग्नेटाइट जो होता है, this are the best type of ore of iron, ये आयरन का सबसे अच्छा प्रकार का क्या है, अयस्क है, ठीक है। उसके बाद देखिए आप कि इसमें H के बाद L आ रहा है, L के बाद S आ रहा है, ठीक है। तो उसके बाद क्या देखते हैं, P आ रहा है। तो याद क्या रखेंगे कि यहाँ पे H आया, L आया, S आया और उसके बाद P।
तो P Q R S, P Q R S, तो आप क्या रखेंगे थोड़े समय के लिए कंफ्यूजन क्लियर करने के लिए सबसे बेस्ट ओर कौन सा, मैग्नेटाइट, क्योंकि मैग्नेट टाइप की जो प्रॉपर्टीज मिलेगा वो हमेशा ही बेस्ट टाइप का ओर होगा, ठीक है। और सबसे नीचे में रख देते हैं आयरन पायराइट, या थोड़े समय के लिए हम भूल, भूल भी सकते हैं इसे। आयरन पायराइट में ये बैड टाइप का ओर कह सकते हैं, इसलिए इसका परसेंटेज भी नहीं लिखा हुआ है। तो थोड़े समय के लिए आप भूल जाएंगे। तो अब बचा हुआ एच, एल और एस, तो इसके नाम में आप असेंडिंग ऑर्डर में देखो, अगर अल्फाबेटिकली चलें तो सबसे पहले कौन आता है, एच आता है, फिर कौन आता है, एल आता है, फिर उसके बाद कौन आता है, एस आता है। और हमको पता है आयरन पायराइट जो है बहुत ही बैड टाइप ऑफ ओर है, अयस्क है। तो कैसे समझ गए, तो magnetite is the best type of ore of iron. दूसरा the worst type of ore of iron is iron pyrite, जिसे हम स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि बहुत घटिया टाइप का ओर है। अब बचा हुआ जो तीन है इसमें आपको कंफ्यूजन होगा, इसलिए आप ये ट्रिक यूज करिएगा, अल्फाबेटिकली देखिएगा कौन पहले आ रहा है, जो पहले आ रहा है वो अच्छा ओर होगा, जो बाद में आ रहा है वो उससे रिलेटिवली जो है बैड टाइप का ओर होगा। क्लियर हो गया। तो हेमेटाइट जिसमें कि देखो यहां मैग्नेटाइट में 72% आयरन है, 72.4, हेमेटाइट में 69.9, ठीक है, लिमोनाइट में 55%, सीडेराइट में 48.2%। तो आपको बताना यहां बहुत आसान हो जाएगा। क्लियर हो गया। आगे बढ़े तो आगे अब बढ़ते हैं हम कुछ और ओर्स को। ये ओर्स की लिस्ट जो है थोड़ी लंबी है, लेकिन आपको यही है जानना है कि एग्जाम में बाकी कॉम्पिटिटर आपके जो रहेंगे उनसे आगे बढ़ना है, तो आपकी चीज़ें आपके पास ज़्यादा नॉलेज होना चाहिए, और ये ऐसा नॉलेज जो बहुत ही फिल्ट्रेट वाला हो कम से कम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। दूसरा कॉम्प्रिहेंसिव टाइप का नॉलेज जो है वो हायर स्टडीज में हमेशा काम आता है, लेकिन एग्जाम स्पेसिफिक जब बात करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमको फिल्टर करना पड़ता है कि क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है। तो जो पढ़ने वाली जो इंपॉर्टेंट बातें हैं उसे हम ज़्यादा कवर करते हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा चीज़ें फिल्ट्रेट करके हुए यूज़ करते हुए ये चीज़ें आपको लाइक सर्व कर रहा हूँ। तो देखते क्या है, अब कॉपर है, कॉपर के क्या क्या ऐसे ओर्स हैं। तो कॉपर की, कॉपर के ओर्स है कैल्कोपायराइट, कैल्कोसाइट, क्यूप्राइट और मेलेकाइट और एजुराइट, ठीक है। These are the ores of copper. तो यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट है, मेलेकाइट, एजुराइट और chalcocite, these are the very important like ores of copper जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। और जिंक के पूरे इंपॉर्टेंट है, जिंक ब्लैंड, जिंक, uh, उसके बाद कैलामाइन, तीसरा जिंकाइट। तो देखो जिंक ब्लैंड जो है किस किस का जो होता है, इसमें कौन कौन से Metal एलिमेंट पाए जाते हैं, तो जिंक और सल्फर, ठीक है। और कैलामाइन में जिंक प्लस कार्बोनेट है और जिंकाइट में जिंक प्लस ऑक्सीजन है। समझ में आ गया आप लोगों को। वैसे ही सिल्वर देखिए, सिल्वर क्या, नेटिव सिल्वर, अर्जेंटाइट और क्लोरोगायराइट, ठीक है, हॉर्न सिल्वर कहते हैं। हॉर्न सिल्वर क्या, क्या कहता है, एजीसीएल को हम हॉर्न सिल्वर कहते हैं। अर्जेंटाइट Ag2S, एस है, ठीक है, नेटिव सिल्वर एजी है। समझ में आ गया आप लोगों को। उसके बाद देखते हैं टिन। टिन का जो है एकमात्र जो है ओर मिलता है उसे कहते हैं कैसेटेराइट, और छत्तीसगढ़ में सबसे ज्यादा जो है इसके टिन्स मिलते हैं, याद रखेंगे। ओवरऑल इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो छत्तीसगढ़ में सबसे ज्यादा टिन मिलता है, क्योंकि यहाँ पे कैसेट्राइट टाइप के ओर्स मिलते हैं, ठीक है। बेरियम, बेरियम का क्या है, विदराइट और हैविस्पाइट या बेराइट्स, ये इंपॉर्टेंट है। सिनेबार, सिनेबार किसका ओर है, मरकरी का ओर है। गैलेना क्या है, galena is the ore of lead. तो गैलेना किस किस से मिलके बना है, देखो लेड प्लस सल्फर, और जहां पे देख रहे हैं एच जी प्लस एस यानी कि मरकरी प्लस सल्फर, तो है वो क्या है आपका सिनेबार। लेड प्लस सल्फर कहा जाए तो उसे कहते हैं गैलेना। और एक चीज हमने क्या देखा था यहाँ पे, जिंक प्लस सल्फर कहा जाए तो जिंक ब्लेंड। तो ये जिंक ब्लेंड इंपॉर्टेंट है, ये सिनेबार इंपॉर्टेंट है, ये गैलेना इंपॉर्टेंट है। और यहाँ तो हमने बताया था कैसेट्राइट जो है वो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एकमात्र ऐसा स्टेट है जहां पे ये मिलता है। I think ये चीजें थोड़े लेंथी दिख रही है, लेकिन आपको समझ आ रही होगी, क्लियर हो गया। आगे बढ़े हम, तो आगे हम देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ और बातों को। तो यहाँ पे जो मैंने बताया था कि जो आपका होता है Metalloid, तो Metalloid में हमने कहा था कि देयर आर सेवन Metalloid जिसके प्रॉपर्टीज मेटल्स और Non-Metals के बीच के मिलते हैं। तो यहाँ पे देख रहे हैं क्या कि मेटलॉइड्स क्या होता है कि जो तत्व धातु व धातु दोनों के गुणों को प्रदर्शित करता है उसे उपधातु कहते हैं। हमने वो पीरियोडिक टेबल याद आ रहा है, इस प्रकार का था पीरियोडिक टेबल, ठीक है। और यहाँ पे इधर एक था इस टाइप से, दोनों में ब्रिज था, ठीक है, ये पॉइंट याद आ रहा होगा। और नीचे में क्या था आपका, ठीक है, एफ ब्लॉक था, ठीक है। तो एफ ब्लॉक में ये बातें समझ में आ रही थी आप लोगों को कि ये जो है आपका S block, P block, D block. तो यहाँ पे हमने इस प्रकार ब्रिज ब्रिज टाइप का देखा था। तो सात ऐसे अलग अलग क्या होते हैं, Metalloid होते हैं जो मेटल्स की भी प्रॉपर्टी शो करता है, Non-Metal का भी करता है। तो कौन कौन से हैं इनकी जो नंबर्स होते हैं, देखो दोनों के बीच में मिल रहा है, ठीक है, मेटल्स और Non-Metal के बीच में मिल रहा है, इनके नंबर सेवन है। क्या क्या है, boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium and polonium. और पोलोनियम के सर्वाधिक क्या है, 27 आइसोटोप मिलते हैं। And this is the first man made element, ठीक है, प्रथम मानव निर्मित तत्व है। आई होप ये बात है सभी क्लियर हुआ कि ये जो है आपको इनका पोजीशन क्या होता है पीरियोडिक टेबल में, मेटल्स और Non-Metals के बीच में मिलता है, सेवन नॉन मेटलॉइड्स हैं। और यहाँ पे पोलोनियम जो है फर्स्ट मेन मेड ऐसा एलिमेंट है जिसके 27 आइसोटोप मिलते हैं। क्लियर हो गया, आगे बढ़े हम। तो आगे बढ़ते हैं जब, तो यहाँ पे देखिए इसके जो Alloys हैं, Alloys में यहाँ पे याद रखेंगे, Alloys से रिलेटेड भी कुछ बातें हमको समझनी है जो आपके एग्जाम में काम आएगी। तो ऐसा होता है कि हम क्या लेते हैं, दो या दो से अधिक धातु और एक से अधिक धातु एवं एक अधातु के समांगी मिश्रण को, ठीक है। डोंट बी कंफ्यूज, बड़ा सिंपल सा है। हम ले लेते हैं एक ऐसा Metal, मान लो इसे हम कह देते हैं एक्स, तो ये दो या दो से अधिक धातु, तो x प्लस x कर सकते हैं, ये चीज हो सकता है। तो जो बनेगा, ये जो बनेगा, मान लो x x बनेगा तो ये क्या होगा, एक Metalloid होगा, ये सॉरी Alloys होगा। दूसरा हम देखते हैं, मान लो दूसरा केस, ये x लिए, ये इसको x लिए प्लस इसको क्या लिए, एक जो है एवं क्या है दूसरा ऐसा Non-Metal, मान लो ये क्या है, कोई Non-Metal है। तो एक Metal है एक Non-Metal है, या दो Metal के बीच के जो उनके जो है समांगी मिश्रण हम कहते हैं। समांगी मिश्रण ये होता है कि जिसके प्रत्येक भाग के गुणधर्म समान हो, ठीक है। मिक्सचर कि इसकी मतलब each and every area concentration अगर देखते हैं उसकी जो लाइक ओवरऑल कंसंट्रेट जो पार्ट होता है वो इक्वल होगा पर यूनिट एरिया में। तो यहाँ पे ये समझ में आए कि मेटल्स में दो मेटल्स को लेके बनाए, दो मेटल्स को लेके बनाए, या एक Metal प्लस एक Non-Metal को लेके बनाए, लेकिन Metal होना कंपलसरी है, तभी वो मिश्र धातु बनेगा, Alloys बनेगा। तो यहाँ पे देख क्या रहे हैं कि x प्लस के बाद एक्स एक्स बन गया और एक्स वाई के बाद जो है एक्स वाई टाइप का जो है Non-Metal मिल गया। तो आप यहाँ पे दो तीन बातें समझनी है। देखो x मान लो एक ऐसा Metal है, इसकी मान लो मेल्टिंग पॉइंट, इसका कंडक्टिविटी मान लो कुछ कोई भी एक नंबर है कि इसको आप कुछ भी आप नंबर इमेजिन कर सकते हो। जब वो Metal बन, Alloys बनता है तो वो जो होता है उसकी प्रॉपर्टी जो होती है चेंज हो जाती है। तो जो नंबर आपने इमेजिन किया था उसकी कंडक्टिविटी या मेल्टिंग पॉइंट या बॉइलिंग पॉइंट या कुछ भी, कोई भी फिजिकल प्रॉपर्टी, वो जब Alloys बन जाता है तो वो चेंज हो जाता है। तो जैसे अभी हम एग्जाम्पल के देख, देखेंगे तो इसमें वही बातें कही गई है कि मिश्र धातु में कुछ निश्चित उपयोगी कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज होता है और ये गुण जो होता है बनाने वाले अवयवी तत्वों के मूल गुण से भिन्न होता है। जैसे कि एग्जाम्पल के बेस पे देखिए कि जैसे कि प्योर Metal की अपेक्षा मिश्र धातु की विद्युत चालकता और गलनांक कम होता है। विद्युत चालकता मतलब इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी और इसका मेल्टिंग पॉइंट वो क्या होता है, कम होता है। ठीक है, हाँ, ये कहा जा रहा है कि मेल्टिंग पॉइंट, जैसे यहाँ पे दो बातें कही गई है, प्योर Metal एक्स है और प्योर Metal एक्स है तो इसकी इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी ज्यादा थी, इसका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा था, लेकिन जैसे ही ये अलॉय बन गया ये इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी भी डिक्रीज हो गई और इसकी जो है मेल्टिंग पॉइंट भी डिक्रीज हो गई। ठीक है, याद रखेंगे। जैसे कि हम लेते हैं कॉपर और zinc, copper plus zinc, copper plus zinc दोनों हम देखते हैं वो क्या बनाता है, पीतल बनाता है। ये यहाँ, यहाँ पे देखिए कॉपर, ठीक है, कॉपर क्या बनाता है, कॉपर क्या क्या है, देखो ब्रास जो होता है यहाँ पे कॉपर प्लस जिंक है, कॉपर प्लस जिंक मिलके क्या बनेगा, ब्रास बन गया। तो ब्रास जो बन गया आपका कॉपर प्लस जिंक जो है पीतल जिसे हम कहते हैं, ठीक है। और दूसरा हम देखते हैं कि पीतल जो होता है नॉन कंडक्टर होता है, जबकि हमने देखा था कि इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी, हीट कंडक्टिविटी बहुत ज्यादा होती किसकी, कॉपर की, लेकिन पीतल जैसे ही बना, ब्रास बना, वो तो नॉन कंडक्टर बन गया, मतलब इसकी प्रॉपर्टी चेंज हो गई। तो वही बात यहाँ पे कही जा रही है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं कि जो Alloys होता है, Alloys जो होता है अपने जो अवयवी एलिमेंट्स होता है उससे अधिक कठोर होता है और अधिक संक्षारण रोधी होता है, हार्ड जो होता है। यहाँ पे हम कह रहे हैं कि जो Alloys बनेगा उसकी प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है और वो प्रॉपर्टी अलग-अलग प्रॉपर्टी में यहाँ देख रहे हैं कंडक्टिविटी यहाँ डिक्रीज हो गई, लेकिन यहाँ पे क्या देखते हैं जो Alloys की उसकी हार्डनेस जो होती है वो होता है आपके जो जिससे मिलके बना होता है उससे ज्यादा हार्ड होता है, यानी एक्स से ज्यादा हार्ड कौन बनेगा, एक्स एक्स होगा। ठीक है, तो तीन चार चीजें यहाँ पे हमने समझा। पहला चीज कि किससे किससे मिलके बना है, उसके बाद प्रॉपर्टी चेंज हो जाता है, तो अब प्रॉपर्टीज में अलग-अलग ही चीजें दी हुई हैं। ठीक है, तो यहाँ पे इंग्लिश में भी दिया हुआ है, ब्रॉन्ज किससे मिलके बना होता है, कॉपर प्लस टिन से मिलके बना होता है। अभी हम उसके बारे में कुछ और समझेंगे। ठीक है, तो ये बात है सभी क्लियर हो गया। अब जो गैल्वेनाइजेशन मैंने बताया था उस गैल्वेनाइजेशन को याद रख लीजिए आप अच्छे से कि यसद लेपन या गैल्वेनाइजेशन क्या होता है कि हम लोहे या इस्पात के ऊपर यानी कि आयरन या फिर हम स्टील के ऊपर क्या रख देते हैं, इसके ऊपर हम क्या जिंक की परत चढ़ा देते हैं। तो जिंक की परत चढ़ाएगा तो कौन रिएक्शन पहले करेगा, जिंक रिएक्शन करेगा। तो यहाँ पे इसे हम क्या, जिससे प्रोटेक्शन किसको मिल जाएगा, आयरन को, स्टील को मिल जाएगा, तो उसे हम क्या कहते हैं, गैल्वेनाइजेशन कहते हैं। ठीक है, अधिक सक्रिय धातुओं का उपयोग करके भी धातु को संक्षारण से बचाया जा सकता है, इसे उत्सर्ग रक्षण या फिर हम कहते हैं डेफिकेशन प्रोटेक्शन कहते हैं। ठीक है, ये बातें आप याद रखेंगे। तो यहाँ पे बस याद रखना है और कुछ खास बातें, तो अगर आप कोरोजन को पढ़ सकते हैं यानी संक्षारण को पढ़ सकते हैं तो वहां से भी क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखिए कुछ और बातों को जो आपके एग्जाम में काम आएगा। तो ये है देखिए, ये होता है अमलगम। अमलगम का होता है कोई भी एक एलिमेंट ले लो, उसमें क्या है, मरकरी को जोड़ दो तो बन जाता है एलिमेंट, यानी अमलगम बन जाता है। लेकिन जरूरी नहीं है कि जो है मरकरी सभी के साथ रिएक्शन करे, तो ये जरूरी नहीं है किसके साथ रिएक्शन करेगा, जिसके साथ करेगा तो अमलगम फॉर्म करेगा, जिसके साथ नहीं करेगा तो अमलगम फॉर्म नहीं करता। जैसे कि आयरन के साथ कभी भी मरकरी अमलगम फॉर्म नहीं करता। ठीक है, तो यहां पे ध्यान रखेंगे कोई भी एक धातु मरकरी के साथ जब रिएक्शन करेगा उसे हम क्या कहते हैं, जो Alloys बनेगा उसे हम कहते हैं अमलगम। तो मरकरी क्या करता है, लोहे के साथ आयरन के साथ अमलगम नहीं बनाता, इसलिए हम आयरन के वेसल्स में क्या रखते हैं, हम मरकरी को रख सकते हैं। चांदी और पारा के अमलगम को, यानी कि हमने कहा H G plus A G, इसके अमलगम को हम क्या कहते हैं, दांतों की कैविटी भरने में यूज करते हैं। ट्यूबलाइट में क्या होता है, आर्गन गैस भरा होता है, आप सभी जानते हैं, उसके साथ साथ मरकरी का भी उसमें वेपर भरा होता है।
सिमिलरली बैरोमीटर में पारे की सतह का चढ़ना उतरना क्या है, जब चढ़ेगा तो क्लीन वेदर बताएगा, ठीक है, और उतरना जो है पारे की सतह का चढ़ना उतरना, चढ़ना मतलब क्लीन वेदर, और जब उतरना है अचानक से उतरा है तो वो क्या तूफान के बारे में, साइक्लोन के बारे में जानकारी देता है। पारा को हम क्विक सिल्वर यानी mercury, also known as quick silver, quick silver क्या है, मरकरी है। क्लियर हो गया आप सभी को? आगे बढ़े तो आगे हम बढ़ेंगे, इसमें वही पॉइंट जो आपको याद रखनी थी, कौन सा था, ये होता था आपका लाइक कुछ इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं और एलिमेंट्स से रिलेटेड आपको फैक्ट आपको याद रखने हैं। और लास्ट में भी थोड़ा सा मैं Alloys के बारे में ही बताऊंगा, कुछ इंपॉर्टेंट Alloys किस किस से मिलके बना है, वहां से भी क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर रहे हैं, केयरफुली मैं बाइलिंगुअल उसे बताने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। ध्यान देंगे कि टंगस्टन का जो है संकेत क्या होता है, डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, और वो बल्ब में, घरों में जो देसी बल्ब होता है, पहले होता था, आजकल तो उसकी जगह एलईडी ले लिया, लाइट एमिटिंग डायोड। तो यहाँ पे जो टंगस्टन का जो लाइक फिलामेंट होता है उसमें उसकी मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होती है, मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होती है तो वो क्या करता है, लाइक लाइट जो है वो प्रोड्यूस करता है। तो यहाँ पे क्या देखते हैं, इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा है, 3500 डिग्री सेल्सियस, तो इसलिए उसे बिजली के बल्ब में हम यूज करते हैं। टंगस्टन का जो है रिडक्शन होता है रोकने के लिए क्या है, बल्ब से हम हवा निकाल देते हैं। जो बल्ब होता है उसमें वैक्यूम होता है एक्चुअल में, उसमें पूरी हवा हम निकाल देते हैं और टंगस्टन को गर्म करते हैं तो उसका जो है थर्मल इफेक्ट के थ्रू क्या है, लाइट रिफ्लेक्ट होता है और उसके बाद जो है बल्ब जलता है। क्लियर हो गया। न्यूक्लियर रिएक्टर में हम न्यूट्रॉन्स को जो है एब्जॉर्ब करने के लिए जिरकोनियम का प्रयोग करते हैं। जिरकोनियम का प्रयोग क्या किसमें किया जाता है कि हम देखते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर में न्यूट्रॉन को अवशोषित एब्जॉर्ब करने के लिए, क्योंकि उसमें चेन रिएक्शन होता है जिसमें कि प्रत्येक मान लो A plus B equal to C बना और प्लस जो है यहाँ पे तीन न्यूट्रॉन बनेगा, ठीक है, तीन न्यूट्रॉन बन गया तो ये तीन न्यूट्रॉन जो है हम देख क्या रहे हैं, ये जो न्यूट्रॉन है आपका, ये न्यूट्रॉन के नंबर्स जो है तीन हुए। और यहाँ पे कैसे होता है, एक न्यूट्रॉन की यहाँ पे बॉम्बिंग होती है, रिएक्शन चला, तीन न्यूट्रॉन प्रोड्यूस हुआ, तो ये तीन के तीन फिर दौड़ के आएंगे, इसे फिर अटैक करेंगे, तो फिर से क्या तीन निकला। तो हम देख रहे हैं कि न्यूट्रॉन्स के नंबर्स तो बहुत ज्यादा हो रहे हैं और चेन रिएक्शन फास्ट हो गया, फास्ट हो गया तो ब्लास्ट होने का डर है। तो उस न्यूट्रॉन को क्या है, सिर्फ एक न्यूट्रॉन आए और फिर से रिएक्शन कर ले, दो न्यूट्रॉन को हम एब्जॉर्ब कर लेंगे। तो एब्जॉर्बर का काम कौन करेगा, यहाँ पे जिरकोनियम, और भी होते हैं लेकिन फिलहाल हम इस पॉइंट को समझेंगे, जिरकोनियम का यूज किया जाता है, ठीक है। वैसे हम देखते हैं फ्रांसियम क्या है, एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, लेकिन वो क्या है, लिक्विड Metal है, ठीक है। लिक्विड Metal में अब हमने और क्या देखा था, हमने देखा था मरकरी को, ठीक है, लेकिन ये मरकरी जो है रेडियो एक्टिव एलिमेंट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या देखते हैं, ऐसा कौन सा Metal है जो रेडियो एक्टिव है और लिक्विड फॉर्म में मिलता है, वो क्या है आपका फ्रांसियम। रेडियो एक्टिव एलिमेंट समझते हैं, जिसमें कि हम देखते हैं उसमें एमिशन होते रहता है अल्फा बीटा गामा रेस का, ठीक है, गामा रेस का खासकर उसमें क्या है एमिशन हो रहा होता है। वो उस टाइप के जो नेचर में पड़े होते हैं, ये नेचुरल टाइप के जो एलिमेंट्स होते हैं वो से हम कहते हैं आपका रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स, जो डिकेइंग ऑफ गामा रेस करता रहता है, ठीक है। टिन जो है एमॉर्फस जो है जो प्रॉपर्टीज रिप्रेजेंट करता है। सबसे जो हैवीएस्ट जो एलिमेंट है, यानी कि सबसे हैवीएस्ट जो आपका Metal है उसे कहते हैं osmium. Osmium is called the heaviest metals of earth, ठीक है, याद रखेंगे। बेरियम हाइड्रोक्साइड को हम बेराइटा वाटर कहते हैं। Baryta water is nothing but a barium hydroxide. Clear हो गया। आगे बढ़े हम कुछ और पॉइंट्स को, ये सभी पॉइंट्स आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बेरियम सल्फेट का उपयोग एक्सरे की के दौरान किया जाता है। आतिशबाजी के दौरान क्या है, हरा रंग, जब जब देखते हैं हम पटाखे वगैरह फूटते हैं तो ग्रीन कलर किसके कारण होता है, बेरियम के कारण होता है, जबकि रेड कलर किसके कारण होता है, स्ट्रांसियम के कारण होता है। ये भी इंपॉर्टेंट है। पटाखे जलते हैं, अलग अलग कलरिंग होती है, तो जो कलर्स जो होता है वो किसके कारण होता है, ग्रीन हुआ था बेरियम और रेड हुआ था स्ट्रांसियम। लिथियम सबसे लाइटेस्ट जो है मेटलिक एलिमेंट है और सबसे मोस्ट लाइक स्ट्रॉन्ग जो होता है आपका रिड्यूसिंग एजेंट होता है, अपचायक होता है। चांदी, सोना, कॉपर, प्लेटिनम, बिस्मथ सबसे अपनी अपने कम क्रियाशीलता के कारण स्वतंत्र अवस्था में पाए जाते हैं। हमने वही देखा रिएक्टिविटी सीरीज, ठीक है, तो ऑर्डर या सीरीज हमने देखा था, इसमें सक्रियता श्रेणी में इन, इन, इनका नंबर जो है सबसे नीचे नीचे था, ठीक है। कॉपर का भी हमने देखा था। गोल्ड, प्लेटिनम, सिल्वर तथा मरकरी जो है उत्कृष्ट धातुएं कहलाती हैं। These are the best type of metals, जिसमें हम देखते हैं क्योंकि ये प्योर फॉर्म में मिलता है, क्योंकि ये सब के नंबर्स जो है सीरीज में सबसे नीचे पाए जाते हैं। प्याज या लहसुन में जो गंध होता है वो किसके कारण होता है, सल्फर के कारण होता है, ठीक है, सल्फर के कारण वो गंध होती है, ऑर्डर होता है, याद रखेंगे। उसका कैंसर रोग के इलाज में क्या है, कोबाल्ट का आइसोटोप यूज किया जाता है, ये भी एग्जाम में आ चुका है। आ, जो वनस्पति तेल होता है, जो डालडा वगैरह होता है, वो हाइड्रोजनेशन के थ्रू बनता है, इसमें निकल Metal का यूज किया जाता है। किसके फॉर्म, किसके लिए, कैटलिस्ट के फॉर्म में, कैटलिस्ट के रूप में उसे यूज करते हैं। कैटलिस्ट वो चीज होता है जो रिएक्शन में खुद पार्टिसिपेट नहीं करता, रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज कर देता, उसे हम क्या कहते हैं, उत्प्रेरक कहते हैं या कैटलिस्ट कहते हैं। क्लियर हो गया। कैडमियम का प्रयोग हम न्यूक्लियर रिएक्टर में न्यूट्रॉन मंदक के रूप में हम करते हैं, ठीक है। और एक्टिनाइड जो होता है रेडियो एक्टिव तत्वों का जो है समूह होता है। एक्टिनाइड क्या है एक्चुअल में, these are the complete part, सभी के सभी के एलिमेंट्स होते हैं वो क्या होते हैं, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स होते हैं। एक्टिनाइड और लैंथेनाइड एफ ब्लॉक में मिलता है, तो एफ ब्लॉक में जो एक्टिनाइड होते हैं वो पूरे के पूरे क्या है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। क्लियर हो गया। यहाँ पे देखो, ये हमने थोड़ी देर पहले लिख पढ़ा न्यूट्रॉन जो होता है एब्जॉर्बर, ये क्या होता है, मंदक, ठीक है। तो यहाँ मॉडरेटर का काम करता है, यानी कि जो रिएक्शन को क्या कर देता है, थोड़ा स्लो कर देता है। तो स्लो करने पर क्या होता है कि लेट में न्यूट्रॉन प्रोड्यूस होता है, ज्यादा न्यूट्रॉन हुआ तो उसे एब्जॉर्बर का यूज किया जिरकोनियम का। अब जो है स्लो टाइप का रिएक्शन चल रहा है तो वहां पे उसके पीछे रिस्पॉन्सिबल कौन है, हम कोई भी ऐसा मॉडरेटर डालते हैं तो यहाँ पे कैडमियम का भी प्रयोग किया जाता है। हम देखते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर का अपना एक अलग यूनिट होता है, उसमें बहुत सारी चीजें प्रॉपर्टीज होती हैं, कुछ बेसिक फैक्ट आने वाले लेक्चर में बताऊंगा भी, ठीक है। उसके बाद देखिए रेडियम का निष्कर्षण, रेडियम क्या है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। रेडियम को कौन डिस्कवर किया था, मैडम क्यूरी ने। पिच ब्लेंड से हम क्या करते हैं, उसे हम एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो पिच ब्लेंड क्या है, रेडियम का क्या हो गया, याद करिए मैंने कहा था कि जहां से एक्सट्रैक्ट करेंगे वो उसका क्या हो जाएगा, मतलब जो एलिमेंट है उसका या कंपाउंड फॉर्म में है या रॉ फॉर्म में है, अब उससे क्या है, किसी एक्स या वाई प्रकार के एलिमेंट को हम एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं, तो पिच ब्लेंड से रे, रेडियम का एक्सट्रैक्शन हो रहा है, निष्कर्षण होगा, तो पिच ब्लेंड क्या हो जाएगा, रेडियम का ओर हो जाएगा। और ओर उसी को कहते हैं जो इजी मेथड के थ्रू एक्सट्रैक्ट किया जा सके और उसमें कंसंट्रेशन ऑफ एलिमेंट ज्यादा हो, उसे हम क्या कहते हैं, ओर कह रहे थे। ये बात है सभी क्लियर हुआ। तो ये जो है मैडम क्यूरी ने क्या किया था, इसी से ही पिच ब्लेंड से ही रेडियम का एक्सट्रैक्शन किया था। जो एरोप्लेन होता है उसमें हम पैलेडियम मेटल्स का यूज करते हैं। गैलियम धातु जो है रूम टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर में क्या लिक्विड फॉर्म में मिलता है। एक और एलिमेंट देख लिया हमने, एसजी को देख लिया था। उसके बाद यहाँ पे देख रहे हैं पैलेडियम, तो ये भी क्या है, रूम टेम्परेचर, यानी रूम टेम्परेचर कितना होता है, 24 या फिर 25 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। हम याद रखेंगे केमिस्ट्री में जनरली 24 डिग्री मान लिया जाता है, फिजिक्स में 25 डिग्री के हिसाब से कैलकुलेशन कर लेते हैं, दोनों में कोई भी कहें आप रूम टेम्परेचर वही है, ठीक है, याद रखेंगे। और जब आप एसी यूज करते हैं तो भी आप ये रूम टेम्परेचर जो होता है इसे में ही यूज किया करें, वो क्यों ज्यादा एनवायरमेंट फ्रेंडली होगा रिलेटिवली। क्लियर हो गया।
सेलेनियम धातु का प्रयोग हम फोटो इलेक्ट्रिक सेल में किया करते हैं, याद रखेंगे। सेलेनियम, सेलेनियम क्या है, एक तो सिलिकॉन होता है वहां पे, उसे भी यूज करते हैं, दूसरा सेलेनियम भी करते हैं। वैसे ही देखो साइटोक्रोम, साइटोक्रोम क्या है, प्लांट का पार्ट होता है, साइटोक्रोम साइकिल चलता है, उसमें क्या होता है, लोहा यहाँ पे यानी आयरन प्रेजेंट होता है। संक्रमण धातु उनके यौगिक क्या होते हैं, रंगीन होते हैं। संक्रमण धातु क्या हो गया, डी ब्लॉक वाले सभी कंपाउंड क्या होते हैं, कलर फॉर्म करते हैं, याद रखेंगे मैक्सिमम। याद रखेंगे पोटेशियम कार्बोनेट को पर्ल एस कहते हैं, pearl is known as, also known as potassium carbonate. Nichrome nickel, देखो नाइक्रोम निकिल क्रोमियम आयरन का मिश्र धातु है। और हीटर की कुंडली किसी से बनती है, हीटर आयरन की जो है कॉइल किससे मिलके बना होता है, नाइक्रोम। तो यहां पे देखो नाइक्रोम में हम इस वर्ड को हम डिकोड करें, नाइक्रोम, ना ई क्रोमा, तो ना stand for nickel, nickel E iron, तो आयरन याद रखेंगे तो एफ ई, ठीक है, क्रोमियम, ठीक है, क्रोमियम और मैग्नीज। तो यहाँ पे नाइक्रोम किस किस से मिलके बना है पूछा जाए तो कैसे याद रखेंगे, नाइक्रोम निकिल आयरन, तो आयरन से ई से याद रखेंगे, फिर क्रोम, क्रोमियम, फिर मैग्नीज। क्लियर हो गया। वैसे ब्रिटानिया धातु एंटीमनी कॉपर प्लस टिन की एलॉय होती है। क्या क्या कहा, ब्रिटानिया जो धातु होता है, लिमिट जो आपका होता है, ब्रिटानिया जो धातु होता है किससे किससे मिलकर बना होता है, एंटीमनी, तांबा, टिन की मिश्र धातु। Actually Britannia is the alloys, मिश्र धातु है। किससे किससे बना, antimony, copper plus tin. Clear हो गया। टाइटेनियम को हम स्ट्रैटेजिक एलिमेंट कहा जाता है, रणनीतिक धातु कहते हैं, क्योंकि इसका उपयोग डिफेंस जो इक्विपमेंट बनाते हैं वो बहुत ज्यादा उसमें यहाँ पे यूज किया जाता है, क्योंकि वो बहुत स्ट्रांग होता है। तो डिफेंस इक्विपमेंट या रक्षा उत्पादन में हम देखते हैं टाइटेनियम को यूज करते हैं, इसलिए वो क्या है, रणनीतिक धातु कहा जाता है। बारूद पोटेशियम, ठीक है, बारूद किससे मिलकर बना होता है कि पोटेशियम नाइट्रेट प्लस सल्फर और 15% चारकोल और अन्य प्रोडक्ट बना होता है। ठीक है, तो इसका मैं और डिटेल में बताऊंगा अभी, लाइक टीएनटी क्या है, आरडीएक्स क्या है, ये सब हम आने वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। फिलहाल याद रखेंगे उसमें सल्फर एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है या रहता है, पोटेशियम नाइट्रेट होता है, 15% चारकोल होता है और दूसरे ऐसे प्रोडक्ट हो सकते हैं, मिक्सचर होता है। क्लियर हो गया। तो ये जो था बेसिकली इंपॉर्टेंट जो एलिमेंट्स से रिलेटेड आपको याद रखना था, मेटल्स, Non-Metals, Metalloid, और हमने देखा कि कुछ बातें हम किसके पढ़े हमने, that is about the alloys का। ठीक है, अब हम देखते हैं जो डिफरेंट टाइप के जो Alloys होते हैं, अलग-अलग मिश्र धातु हैं जो आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे गए हैं।
तो उन्हीं सभी Alloys को मैंने यहाँ पे कवर करने की कोशिश की है कि अलग-अलग जो Alloys को किस प्रकार याद रखें। मैं अपनी निमोनिक्स यूज़ करूँगा, हो सकता है आपके पास बेहतर कोई निमोनिक्स है, आप यूज़ कर सकते हैं। अल्टीमेटली आप एग्जाम में क्वेश्चंस करेक्ट करके आने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं, मैं कुछ तरीका बता रहा हूँ तो आप, ताकि आप एग्जाम में बेहतर अप्रोच के साथ क्वेश्चंस करेक्ट कर पाओगे। तो देखिए Alloys जो है अक्सर हमको कंफ्यूजन होता है, जैसे कि हम ब्रास और ब्रॉन्ज को लिखते हैं। ब्रास यानी कि पीतल, ब्रॉन्ज यानी कि कांसा। ब्रास क्या है, कॉपर प्लस जिंक है, और ब्रॉन्ज जो है कॉपर प्लस टिन है। अक्सर हमको एग्जाम में कंफ्यूजन होता है, तो आप इसके लास्ट कीवर्ड को देखिएगा। लास्ट कीवर्ड क्या है यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए कॉपर प्लस जिंक है, तो ज-, आपको यहाँ पे दोनों के कीवर्ड में देखिए ये एस है और इधर यहाँ पे देखेंगे जेड है। तो जब भी ब्रास होगा तो उसके लास्ट कीवर्ड को देखेंगे तो उसका अपोजिट वाला यानी एस है, तो आप एस का अपोजिट यहाँ पे क्या है, जिंक है, तो कॉपर प्लस जिंक होगा। और इसके ब्रॉन्ज अगर होगा तो इसके लास्ट कीवर्ड को देखेंगे तो कॉपर दोनों में कॉमन है, तो लास्ट में हम देखेंगे उसका अपोजिट वाला, तो जेड, जेड एन का अपोजिट एस एन, एस एन का अपोजिट जेड एन। तो ब्रॉन्ज मतलब जेड का अपोजिट क्या हो गया, टिन हो गया, और ब्रास यानी एस का अपोजिट क्या हो गया, वो जिंक हो गया। क्लियर हुआ? मैंने कहा दोनों में कॉपर कॉमन होता है, लास्ट कीवर्ड को देखेंगे एस लिखा है तो एस का अपोजिट आपको टिन ले लेना, या ब्रॉन्ज को लेके जेड का की-, कीवर्ड को देखेंगे तो उसमें अपोजिट आपको टिन ले लेना, या फिर इस प्रकार ऐसा क्रॉस कर सकते हैं, ठीक है। क्रॉस करने का मतलब ये इसका ये नहीं है, बस ये आपको याद रखना है कि इस कीवर्ड के बेस पे हम उसके इस पार्ट को हम ले रहे हैं। क्लियर हो गया? तो ये चीज हो गया। अब copper plus zinc plus tin है, तीनों को अगर जोड़ देते हो, तीनों को जोड़ देते हो तो क्या बन गया, तीनों को जोड़ देते हो तो कॉपर का कॉपर हमने एज इट इज लिख लिया, जिंक को हमने फिर लिख लिया, फिर टिन को लिख लिया। कॉपर दो बार है इसलिए हमने एक ही बार लिखा। तो copper plus zinc plus tin मिलकर क्या बन गया, गन Metal बन गया। तो गन Metal किससे मिलके बना होता है, copper plus zinc plus tin से मिलके बना होता है। वैसे ही जर्मन सिल्वर, तो जर्मन सिल्वर में यहाँ पे देखिए जर्मनी का नी याद रखेंगे, तो हमने as it is copper plus zinc को लिख लिया। और जर्मनी का नी से याद रखेंगे निकल, तो जर्मनी जब कॉपर प्लस जिंक में हम टिन को रिप्लेस करके नी जोड़ देते हैं, जर्मनी का नी, तो निकल जो बन गया वो German silver, copper plus zinc plus nickel. Clear हो गया। अब इसको फिर से रिप्लेस करो, अब फे से रिप्लेस करो, यानी कि फे यानी एफ ई यानी आयरन, तो डे फे से लिखे डे याद रखेंगे, डेल्टा Metal, तो copper plus zinc plus iron जो है आपका डेल्टा Metal मिल गया, बन गया। तो अब ये बातें सभी को क्लियर हुई क्या? मैं फास्ट रिवीजन करा रहा हूँ। ब्रास हमको लास्ट कीवर्ड देखना है, सबसे पहले समझना है कि कॉपर तो आपका कॉमन होता है दोनों में, ब्रास और ब्रॉन्ज में, बस लास्ट कीवर्ड को देखिए उसका अपोजिट वाला यहाँ पे एलिमेंट यहाँ पे जोड़ देना है। तो एस का अपोजिट वाला यहाँ पे जिंक है और जेड का अपोजिट वाला यहाँ पे टिन है। क्लियर हो गया? दोनों को जोड़ दीजिए तो बन गया आपका गन Metal.
इस एस एन को नी से, जर्मनी के नी से रिप्लेस कर दो तो बन गया जर्मन सिल्वर। इसके बाद इसको नी को एफ ई से रिप्लेस कर दो तो क्या बन गया, डेल्टा Metal. फे से डे, तो डेल्टा Metal याद हो गया। क्लियर हो गया आप सभी को। अब यहाँ पे दो चीज करनी है, ऊपर को फिर से देखिए, एक में हमको प्लस करना है, एक में माइनस करना है, ठीक, एक में प्लस दूसरे में माइनस। तो क्या हो गया, कॉपर प्लस जिंक। देखो यहाँ पे इसका कंसंट्रेशन 70 होगा तो उसका कोरम 100 पूरा करने के लिए कितना होगा, ऑब्वियसली 30, दोनों मिलके 100 होना चाहिए। तो ये 70 है तो 70 में आप जो है 10 जोड़ दो, तो 10 जोड़ दोगे तो यहाँ पे ये 80 हो गया, 80 हो गया तो इधर क्या हो जाएगा, 20 हो गया, ठीक है। वैसे यहाँ पे क्या कर दो, माइनस कर दो, तो 70 में 10 माइनस कर दो तो क्या बन गया, ये 60 बन गया, तो इधर क्या हो जाएगा, ये 40 बन गया। समझ में आया? तो ये ऊपर वाला क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका डच Metal, ऊपर वाला डच Metal, सेम चीज है, कॉपर प्लस जिंक ही है, ठीक है। और यहाँ पे बन गया, ये हो गया आपका कौन सा हो जाएगा, मुंज Metal. तो मुंज Metal क्या है, ये बन गया कॉपर प्लस जिंक का। क्लियर हो गया आप सभी को? इतना दूर आप अच्छे से देखिए, कोई चीज कहीं पे भी कोई डाउट हो रही है तो हमने चुपचाप परसेंटेज को बस जोड़ दिया है। क्लियर हो गया? अब वैसे ही देखिए यहाँ पे कॉपर प्लस टिन है, कॉपर में अगर 90 और हो तो ये 10 होता है, तो ये बनाते हैं ब्रॉन्ज, लेकिन इसमें 10 से माइनस, नीचे वाला माइनस कर दो तो कॉपर, कॉपर प्लस यहाँ पे फिर क्या लिखेंगे, टिन, और इसमें परसेंटेज, तो इसमें क्या होता है, 10 घटा देंगे तो ये बन जाएगा 80, तो ये बन जाएगा 20, तो ये बन जाएगा बेल Metal. तो बेल Metal क्या है, कॉपर प्लस टिन ही है। समझ में आ गया? ऊपर वाले में हमने देखा 10 जोड़े 10 घटाए, नीचे वाले में सिर्फ 10 घटाए हैं, तो ये 90 था तो 80 हो गया। क्लियर हो गया आप सभी को इतना दूर? अब देखो यहाँ पे अगला देखो, टिन, टिन प्लस लेड है, ये मिलके बनाते हैं सोल्डर, सोल्डर यानी कि टांका, टांका बनाते हैं सोल्डर, ठीक। अब यहाँ पे याद रखेंगे सोल्डर या टांका किससे मिलके बनाता है, टिन प्लस आपके लेड से, कई बार एग्जाम में पूछ चुका है। इसके बाद देखते हैं क्या, एस एन प्लस पीबी हमने एज it is लिख दिया, इसमें बिस्मथ जोड़ दिया। बिस्मथ का बाई, बाई मतलब है ना, बाई जो इंग्लिश वाला जो है बाई याद रखना कि हमको उसमें कुछ चीजें बाई करनी होती है, तो क्या बाई करना है, रोज बाई करना है, गुलाब बाई करना है। तो रोज Metal, रोज को आपने बाई किया, तो रोज Metal क्या है आपका, S N plus PB plus bismuth. तो इस प्रकार याद रख लेंगे क्या है, S N plus PB plus bismuth equal to rose metal. Clear हो गया आप सभी को? वैसे ही आपको एक चीज और याद रखनी है कि हमको अगर टिन प्लस लेड के साथ हम क्या कर देंगे, एस बी यानी कि एंटीमनी जोड़ देंगे, S N plus PB plus क्या जोड़ देंगे हम, एस बिस्मथ, सॉरी एंटीमनी या एस बी, तो सब हो गया। तो सब टाइप याद रख लेंगे, सब टाइप का बोलते हैं ना, तो ये टाइप Metal हो गया, टाइप Metal हो गया, ठीक है। हमने सिर्फ सब यानी कि एंटीमनी को जोड़ दिया, ठीक है। क्लियर हो गया आप सभी को इतना दूर? तो हमने सब एडिशन और यह यहाँ पे हमने सब्सट्रैक्शन किया, घटाया, जोड़ा। इसके बाद हमने यहाँ पे क्या किया, सिर्फ यहाँ पे घटाया। उसके बाद हमने देखा टांका या सोल्डर क्या है, उसमें सब जोड़ दिए तो टाइप Metal बन गया।
बाई यानी बिस्मथ जोड़ दिए तो रोज बाई करते हो तो रोज Metal, ठीक है, ये चीजें याद हो गई। अब देखो यहाँ पे manganese plus aluminium is equal to magnesium, magnesium याद रखेंगे, मैग्नेलियम, तो मैग्नी का मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम का यहाँ पे मैग्नेलियम, ठीक है, तो मैग्नीशियम याद रख लेंगे। अब इस मैग्नीज प्लस एल्यूमिनियम में हमको क्या कर देना है, क्यूमिन का तड़का लगा देना है। क्यूमिन यानी जीरा, तो जी-, जीरा को हम तड़का ही लगा देते हैं, तो यहाँ पे भी हम जोड़ दे रहे हैं, मतलब तड़का लगा रहे हैं। तो क्यूमिन तो ड्यूरेलुमिन, ड्यूरेलुमिन किससे किससे मिलके बना है, मैग्नीज प्लस एल्यूमिनियम ने एज इट इज उतार दिया था, उसमें क्यूमिन का तड़का लगा दो तो ड्यूरेलुमिन, ड्यूरेलुमिन, ठीक है, इतना दूर क्लियर हो गया, सभी को क्लियर हो गया। इसके बाद देखो एल निको, एल निको में देखो एल एल्यूमिनियम का एल, ठीक है, प्लस जो है यहाँ पे क्या लिखेंगे, निको का निकल और फिर कोबाल्ट, ठीक है, एल निको हो गया। और इसमें बेस क्या होता है, बेस होता है steel, steel plus aluminium plus nickel plus cobalt. तो स्टार्टिंग में जरूर स्टील आप लिखिएगा, स्टील के साथ हम यहाँ पे देखेंगे क्या करेंगे, एल्यूमिनियम निकिल प्लस कोबाल्ट करेंगे तो एल निको बन गया। नाइक्रोम का इससे पहले मैं बता ही चुका था, नाइक्रोम को हमने, नाइक्रोम का क्या है, निकिल, ठीक, आयरन का आयरन तो एफ ई है ना, आयरन, फिर क्रोमियम, ठीक है, प्लस यहाँ पे मैग्नीज, तो यहाँ पे क्या लिखा था, नाइक्रोम, ना निकिल आयरन ई आयरन है ना, फिर क्रोमियम फिर मैग्नीज, क्लियर हो गया। स्टील को क्या होता है, स्टील में क्या होता है, आयरन होता है प्लस कार्बन होता है प्लस यहाँ पे क्या है, निकिल, प्लस यहाँ पे हम क्रोमियम यूज कर देते हैं, तो ये क्या बन गया, स्टेनलेस स्टील। तो these are the important element, this alloys, महत्वपूर्ण जो है ये Alloys हैं जिसको आपको याद रखना है। इसमें किसी प्रकार का कोई कंफ्यूजन हो रहा है तो एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, वीडियो को थोड़ा सा रिवाइंड कर लीजिएगा, देख लीजिएगा अच्छे से, कुछ भी डाउट होता है तो डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कुछ नए टॉपिक के साथ। Thank you so much, have a nice day.